इस पतंगे कीड़े के पंक होते हैं लिकिन ये कभी उड़ नहीं पाएगा। आपको पता है ऐसा क्यूं? क्यूंकि हम इनसानों ने इनसे इनकी अजादी छीन ली है। ये घरेलू रेशम कीड़ा है ये अपने जंगली चचेरे भाई की तरह बिल्कुल नहीं है। 5000 साल से हम इनसानों ने इस रेशम के कीड़े को पाल कर इनकी प्रजाती को बढ़ाया है और उन्हें इस प्रकार ढाला गया है जिससे सिल्क का विकास होता रहे और वो इनसे जादा से जादा और अच्छा चमकता हुआ सिल्क ले सकें। ये रेशम का कीड़ा अपनी छोटी सी सूर्ट से लावा निकालता है जो की रेशम फाइवर जैसा होता है और उसी से फैक्टरीज में बनती है चमकती चिकनी क्लोच शीट्स, गाउं, चाई और भी कई सारे कपड़े लेकिन हम सिल्क को सिर्फ उसकी चमक के लिए ही नहीं पसंद करते बलकि सिल्क पहला नैच्रल स्ट्रॉंग फाइवर्स में से एक है इसका दागा इनसान के बाल से भी पतला होता है लेकिन वजन के हिसाब से ये स्टील से पांच गुना मजबूत होता है